आज की ब्लॉक की स्टार्टिंग हो रही है मेरी छोटी बेटी शानवी के स्कूल से और उसका रिजल्ट आ चुका है अब वो नेक्स क्लास में चले गई है और उसके बाद हम नेक्स क्लास में जाने की तयारी कर रहे हैं हियर कटिंग करा दी है मैंने दोनों बच्चों की और इसकूल जाने से पहले बहुत सारी तयारियन करने होती है तो हियर कटिंग के बाद अब हम घर आए और हमने जो बुक्स ली थी स्टेसनेरी से उनमें कवर और नेमचीट सब कुछ ये कवर कर दी हैं नहीं सुभा और नहीं उमीद हैं तो आज है बच्चों का न्यू क्लास का फर्स डे तो मैं आज इनके लिए स्कूल के लिए बना रही हूँ पनीर का प्रांठा उसके लिए मैंने पनीर को ले लिया है और उसमें मैंने मसाले नमक अज्वाइन और प्याज और कस्तुरी मेथी और नमक सब कुछ एड़ कर दिया है उसके बाद ये परांठा डाल दिया है और दूसरा बन रहा है ब्रेट पकोड़ा उसके लिए बेसन लिया है थोड़ा सा उसमें अज्वाइन डाली है थोड़ा सा मसाले थोड़ा सा नमक और ये ब्रेट प्रफिन रेडी है और ये भार का क्लाइमेट देखिए ये रोज चेंज हो रहा है सुबह बारिश हो रही है दिन में धूप आ रही है श्याम को फिर मौसम साफ हो रहा है तो ये हमारी छट की स्थिति ऐसी हो गई है पूरी बारिश हो रही है राज से और स्कूल का फर्स डे भी है आज बच्चों का तो ये डबल टेंशन है तो ये बच्चे रेडी हो चुके हैं और ये जारी है मेरी बड़ी बेटी स्कूल के लिए इसका स्कूल पास में पड़ता है तो हम पैदल ही निकल जाते हैं बच्चों को छोड़के जब मैं स्कूल से घर आई तो मैंने खि यहां यह वही घुगुती है जिस पर गीत बने वे हैं आमा की डायों मा घुगुती ना बासा और एक और मुझे याद आ रहा है वो है घुगुती घुराने लगी मेरा मैं तकी तो बस यह सब बहुत सुन्दा लगता है इसके कुछ टाइम बात एक और चिड़िया उसी पेड़ पर आई और यह भी कुछ गीत गुन गुनाने लगी फिर दिन का टाइम था और बच्चों की छुट्टी हो गई थी मैं बच्चों को लेने स्कूल गई और स्कूल से जब हम घर आ रहे थे तो बहुत तेज बारिश हो रही थी और मेरे बच्चे बारिश में ऐसे भीग रहे थे क्योंकि इनको बारिश का मौसम बहुत पसंद है और यह चाता रेन कोड कुछ इनको यूजनी करना होता है बस बारिश हो जाए और इनको भीगना होता है बारिश में डांस करना होता है तो यह बारिश का फुल मज़ा लेत यही तो बच्चपना है इसमें कुछ भी करो सब कुछ मस्ती लगती है